सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और उसके अंदर आपको नेटवर्क का इशू आता है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं मेरे मोबाइल में यहाँ पर मैंने सिम डाली हुई है, यहाँ पर नेटवर्क इशू आ रहा है, टावर्स नहीं आ रहे हैं, या फिर आपके मोबाइल में टावर्स जो हैं वो कम आते हैं या बिल्कुल ही नहीं आते हैं, जैसे मेरे मोबाइल में नहीं आ रहे हैं। अगर आपको नेटवर्क से रिलेटेड प्रॉब्लम हो रही है आपके एंड्रॉयड मोबाइल के अंदर, किसी भी ब्रांड का मोबाइल हो, किसी भी कंपनी का सिम हो, कोई इशू नहीं है। आज की वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ, सात से आठ सॉल्यूशंस बताऊँगा। अगर आप उनको अप्लाई करेंगे तो कोई भी सोल्यूशन आपका वर्क कर सकता है। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, जान लेते हैं हमें क्या करना होगा इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए। यहाँ पर सबसे पहला कोड क्या है मैं आपको बता देता हूँ। आपको कोड्स वगैरह डायल करने होंगे, star hash star hash six four six six three hash star hash, ये कोड है गाइस, आप देख सकते हैं। और फिर से आपको स्टार दबाना होगा। जैसे ही स्टार दबाएंगे आपके सामने स्क्रीन ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको क्या करना है, सिम कार्ड टेस्ट लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दिखा रहा है सिम डिटेक्ट पास। अब आपके मोबाइल में अगर आपने दो सिम डाल रखी हो तो दोनों में पास लिखा आना चाहिए। आप देख लीजिएगा, यहाँ पर मैंने सिर्फ एक सिम डाल रखी है, वो मेरी पास है, ठीक है, मतलब मेरी सिम ख़राब नहीं है, मेरी सिम है ठीक। यहाँ से आप अपनी सिम का पता कर सकते हैं कि आपकी सिम में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर मेरी सिम पास है, मतलब मेरी सिम ठीक है, तो मेरे मोबाइल में ही कोई प्रॉब्लम होगी। यहाँ पर आप रीस्टार्ट रीटेस्ट करके देख सकते हैं, फिर से रीटेस्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं सिम मेरी ओके है। यहाँ से आप सिम का पता कर सकते हैं सिम ख़राब है या नहीं। तो सबसे पहले ये काम कर लीजिएगा, उससे आपको सिम का पता चलेगा। Then उसके बाद सेकंड कोड क्या है guys, star hash star hash four six three six hash star hash star. अब ये कोड है गाइज। अब यहाँ पर आपके सामने ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपके दो सिम डाल रखी होंगी तो phone information one, phone information two दिखाएगा। आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लीजिएगा, जिसमें टावर नहीं आ रहे हैं उस सिम को सिलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे एक सिंगल सिम डाल रखी है तो फ़ोन इन्फॉर्मेशन लिखा हुआ है ओनली, तो क्लिक कर लेता हूँ फ़ोन इन्फॉर्मेशन पर। जैसे मैं फ़ोन इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करूँगा तो आपके सामने ये ओपन हो जाएगा। नीचे लिखा हुआ है मोबाइल रेडियो पावर। अब ये मोबाइल रेडियो पावर आपका बंद होगा तो इसको ऑन करके फिर से ऑफ कर लीजिएगा। ये मेरा बंद था, मैंने ऑन करा। ऑन करते ही देख सकते हैं, ऑन करते ही ऊपर की तरफ टावर आ चुके हैं गाइस। आप देख सकते हैं टावर मेरे फिर से आ चुके हैं। अब मैं इसको बंद करता हूँ, बंद करूँगा तो यहाँ पर टावर फिर से चले जाएंगे। आप देखिएगा मैंने बंद कर दिया है। ऊपर देखते हैं टावर, देख सकते हैं टावर चले गए हैं। तो ऐसे ही आप यहाँ पर जो है आपका बंद होगा तो ऑन कर लीजिएगा। एक बार बंद करके ऑन करना ज़रूरी है गाइस, तो नेटवर्क मेरे फिर से आ जाएंगे। तो आप ये काम ज़रूर से कर लीजिएगा और नीचे आइएगा और इसको रिफ़्रेश कर लीजिएगा। यहाँ पर चार से पाँच बार रिफ़्रेश पर क्लिक करिएगा, then उसके बाद बैक आ जाइएगा। ये कोड से आपका जो है प्रॉब्लम, नेटवर्क प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर फिर भी नहीं होता तो एक काम करिएगा, सिम का सेटिंग में आइएगा।
उसके बाद सेटिंग में आने के बाद मोबाइल नेटवर्क है, इस पर क्लिक करिएगा। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप, इस पर क्लिक करिएगा। यहाँ पर आपका 5G सिम है या 4G सिम है तो यहाँ से अपने हिसाब से आप उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। अगर 2G पे सिलेक्ट होगी तो वो चलेगा ही नहीं, आपको पता है। तो 5G है तो 5G पर, 2G है तो 3G है तो 3G पर, 4G है तो 4G पर, यहाँ से वो सेटिंग आप कर सकते हैं। देन उसके बाद आपको आपके मोबाइल में देखने को मिलता है डाटा रोमिंग वगैरह की सेटिंग। डाटा रोमिंग जो है आपको अनेबल करनी होगी। डेटा रोमिंग जो है यहाँ से इंटरनेशनल रोमिंग नेवर है तो ऑलवेज कर दीजिए और टर्न ऑन कर दीजिए। डाटा रोमिंग को आपको हमेशा अनेबल रखना होगा, ये काम आप ज़रूर करिएगा। देन उसके बाद ऊपर आइएगा, ऊपर आपको एयरप्लेन मोड आपको मोबाइल में देखने को मिल जाता है। जो एयरप्लेन मोड है उसको एक बार ऑन कर दीजिएगा। ऑन करने से आपके नेटवर्क्स वगैरह जो है चले जाएंगे। जैसे इसको बंद करेंगे आप 10 सेकंड तक इसको बंद रखिएगा, फिर आप देखेंगे आपके जो नेटवर्क वगैरह हैं वो रिफ्रेश होकर फिर से आ जाएंगे। ये काम आपको ज़रूर कर लेना है। देन उसके बाद आपको अपने जो मोबाइल है उसको रिबूट करना होगा। रिबूट करेंगे तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, फिर से आपका मोबाइल ऑन होगा। तो ये काम भी आपको कर लेना है। देन उसके बाद आपको फिर से सेटिंग में आना है, अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है मोबाइल नेटवर्क पर फिर से आना है, फिर से मोबाइल नेटवर्क पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर ऑटोमेटिकली सिलेक्ट नेटवर्क है तो यहाँ पर आपको मैनुअली सेलेक्ट करना होगा। इस पर नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं, ओके करते हैं। तो यहाँ पर मेरे नेटवर्क वगैरह सर्च होने स्टार्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पर नेटवर्क आपको मैनुअली सिलेक्ट करना होगा गाइज। यहाँ पर सभी कंपनी का जितना जो भी आपकी कंपनी का सिम होगा, जिस भी कंपनी का सिम होगा वो यहाँ पर आपको शो कर देगा, उसी को सिलेक्ट करेंगे। तो एक बार इसको सर्च होने देते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ। सो गाइज कुछ इस तरह से आपके सामने सारे नेटवर्क्स आ जाएंगे। जिस भी कंपनी का सिम है आपको उसको सिलेक्ट कर लेना है। मेरा जियो 4G है तो मैं इसको ओके कर देता हूँ और यहाँ से बैक आ जाता हूँ। मैंने मैनुअली यहाँ पर नेटवर्क सेलेक्ट कर ली है, तो आपके नेटवर्क आप मैनुअली सेलेक्ट कर सकते हैं, तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ पर अब आपको करना क्या है, फाइनली अगर आपका काम नहीं बनता है तो अपनी सेटिंग में आने के बाद अबाउट फ़ोन में आइएगा, अपने मोबाइल का यहाँ पर अपडेट कर लीजिएगा। देख सकते हैं चेक फॉर अपडेट लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करिएगा, आपको दिखा देगा नोट अपडेट अवेलेबल आया हुआ है, मतलब मेरा जो है मोबाइल का वर्जन है अप टू डेट है। आपको अपने मोबाइल का वर्जन को अप टू डेट रखना होगा। ये सब काम आपको कर लेने होंगे। आप देखेंगे आपकी जो नेटवर्क इशू है वो सॉल्व हो जाएगा। सो गाइस बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the bye, take.